हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास फोर का हिंदी पढ़ेंगे। पाठ है सिक्स, शेर को सवा शेर। यह एक कहानी है। एक गांव में तीन भाई रहते थे। गप हाँकने में उनका जवाब नहीं था। इस काम में तीनों भाई अपने को सबका गुरु समझते थे। एक बार तीनों भाई यात्रा पर निकले। रास्ते में वे एक सराय में ठहरे। तीन भाई था और तीनों भाई बहुत ही ज़्यादा गप करता था। एक बार वो तीनों यात्रा पर निकले, रास्ते में वे सराय में ठहरे। सराय मतलब होता है जहाँ हम लोग रुक कर समय काटते हैं। उसी सराय में एक राजकुमार भी आ ठहरा। उसी जगह एक राजकुमार आया। उसने कीमती वस्त्र तथा बहुमूल्य आभूषण पहन रखे थे। राजकुमार है तो हम लोग सभी जानते हैं वो कीमती वस्त्र पहनता है और आभूषण भी पहनता है जिसका मूल्य बहुत ही ज़्यादा होता है। भाइयों ने राजकुमार को अपने जाल में फंसाकर उसके वस्त्र आभूषण हथियाने की योजना बनाई। तीनों भाई सोचा क्यों ना हम लोग अपने अपने गप में राजकुमार को फंसाते हैं और इनका वस्त्र आभूषण हथिया लेते हैं। उनमें से एक भाई राजकुमार से बोला, महाशय, समय काटने के लिए कुछ खेल पहेली हो जाए तो कैसा रहेगा? राजकुमार राजी हो गया। राजकुमार बोला, ठीक है, समय काटने के लिए हम लोग खेल और पहेली खेलते हैं। दूसरे भाई ने सुझाया, समझाया, ऐसा करते हैं कि हम बारी बारी से गप्पे हाँकते हैं। किसी की गप पर दूसरा कोई विश्वास ना करे तो विश्वास ना करने वाला हारा माना जाए, उसे गप कहने वाले की गुलामी करनी पड़ेगी। यानी कि अगर विश्वास नहीं होगा तो जीत रहा है उसकी गुलामी करनी पड़ेगी जो हारेगा। राजकुमार यह शर्त भी मान गया। राजकुमार बोला, ठीक है, हमें शर्त मंजूर है। गपोरी बहुत खुश हुए। गपोरी यहाँ पास तीनों भाइयों को कहा गया है, जो ज़्यादा गप करते हैं उसे गपोरी कहते हैं। उन्हें पूरा विश्वास था कि वे ऐसी बेतुकी गप मारेगा कि राजकुमार को विश्वास न करने पर मजबूर करेंगे, उसके मुंह से यह कैसे हो जाता है निकलवा कर रहेंगे। उन्होंने सराय के मालिक को पंच बनने के लिए मना लिया और जो सराय का मालिक था उसे पंच बनाया। मुकाबला शुरू हुआ। पहले भाई ने गप मारी, बचपन में हम लुका छुपी खेल रहे थे। मैंने छिपने के लिए एक तार के पेड़ पर चढ़ गया। बचपन में सभी लोग लुका छुपी का खेल खेलते हैं, ये भाई भी खेल रहे थे और छिपने के लिए एक तार के पेड़ पर चढ़ गया। वह तार का पेड़ कम से कम सौ मील ऊंचा था। मैं दौड़कर उसकी चोटी के पत्तों के बीच छिपकर बैठ गया। मुझे वहीं नींद आ गई। यह तो विश्वास करने वाली बात नहीं है कि सौ मील ऊंचा था और उस पर दौड़कर कोई चढ़ सकता है। चोटी के पत्तों के बीच बैठ छिप कर बैठ गया और उसके जो पत्ते थे वहाँ पर छिप कर मैं बैठ गया। मुझे वहीं नींद आ गई। जब आँख खुली तो देखा कि पेड़ इस बीच पचास मील और उग चुका था। अब ये विश्वास करने वाली नहीं थी कि नींद आ गई और वहीं सो गए। क्या वो सोता तो नीचे नहीं गिरता? नीचे उतरने की हिम्मत नहीं हुई। मैं सोच ही रहा था कि पास से एक बादल का टुकड़ा गुजरा। वह पहला भाई सोच रहा था कि हम नीचे कैसे उतरे, इतना में ही वहाँ पास एक बादल का टुकड़ा गुजरा, मैं उसी में घुस गया। क्या बादल के टुकड़ा में कोई भी घुस सकता है? जब उस बादल से पानी बरसने लगा तब जाकर मैं पानी की धार को रस्सी की तरह पकड़कर नीचे उतरा। वह अपना गप सुनाया और बोला कि जब पानी बरसने लगा तो उसी की रस्सी को मैंने पकड़कर नीचे उतरा। राजकुमार केवल मुस्कुराया। राजकुमार सिर्फ मुस्कुराया, उसे लगा कि ये झूठ बोल रहा है, इसलिए वह मुस्कुराया। पहला भाई निराश हो गया, वह उदास हो गया। उसे पूरा यकीन था कि राजकुमार विश्वास नहीं करेगा। पहला भाई को लग रहा था कि राजकुमार विश्वास नहीं करेगा, लेकिन वह सिर्फ मुस्कुराया। अब बारी आई दूसरा भाई की। दूसरा गपोरी भाई बोला, एक बार मेरी गेंद एक झाड़ी में जा गिरी। मैं अपनी गेंद ढूँढने झाड़ियों में घुसा, लेकिन मुझे अपनी गेंद कहीं नज़र नहीं आई। वह बोला, बचपन में हम गेंद खेल रहे थे और मेरी गेंद एक झाड़ी में जा घुस गई, यानी कि छिप गई। एक चूहे का बिल मुझे दिखा और वह गेंद एक चूहा के बिल में जा दिखा। मैं उसके भीतर चला गया तो क्या देखता हूँ, वहाँ सैकड़ों हाथी बंधे पड़े थे। चूहा का जो बिल था वह उसमें घुसा और देखता है कि वहाँ सैकड़ों हाथी बंधा हुआ था। उस बिल में रहने वाला चूहा हाथी चोर था। जो हाथी चोर था वह एक चूहा था। क्या ये विश्वास हो सकता है कि चूहा एक हाथी को चुरा सकता है? चूहा कितना छोटा सा जीव होता है और हाथी बहुत ही विशाल। मैंने उन हाथियों को मुक्त कराने का फैसला कर लिया। वह मन में ही मन सोच लिया था कि हम हाथी को छुड़ा लेंगे। और तो कोई तरीका नहीं था सिवा हाथियों को पकड़कर अपनी जेबों में भरने के। वह सोचा कि अब हम क्या करें, तो क्यों ना हम हाथी को पकड़ पकड़ कर अपने जेब में भरने लगे। सारे हाथी जेबों में आ गए तो मैं बाहर की ओर भागा। सभी हाथी को वह अपने जेब में भरा और बाहर आ गया। क्या विश्वास कर सकते हैं कि हम अपने जेब में हाथी को भर सके? तभी हाथी चोर चूहा ने मुझे देख लिया। वह तलवार लेकर मेरे पीछे आया। बिल से बाहर आकर चूहे से बचने के लिए उछलकर एक टिड्डे की पीठ पर सवार हो गया। उसे आते हुए बाहर चूहा देख लेता है और वह उछलकर एक टिड्डा के पीठ पर, टिड्डा तो कितना छोटा सा पतंग ये होता है, कीट होता है, क्या उसके पीठ पर हम बैठ सकते हैं, सवार हो सकते हैं? उसे एक चाबुक मारी। टिड्डे ने सात आठ दस लंबी लंबी छलांगें मारी और चूहा हाथ मलता रह गया। क्या इतना विश्वास कर सकते हैं? राजकुमार ने सहमति के लिए सिर हिलाया हिलाया। राजकुमार भी उसे विश्वास नहीं हुआ, इसलिए वह हल्का सा सिर हिलाता है। हाँ, मैंने भी तुम्हें टिड्डे पर जाते देखा था। दूसरा भाई भी असफल हो गया। ठीक है, अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे इसका पार्ट दूसरा।